बेगुसराय के लाखो सहायक थाना च्छेत्र में 20 नवंबर को हुए प्रिंस कुमार हत्याकान में पुलीस पर लापरवाही कारोप लगाते हुए मंगलवार को मृतक के परिजन सहीत दरजनों लोग ने स्पी कारेला कर गुहार लगाई है परिजनों ने मुख्याले डियस पी निशित प्रिया से मिलकर आरोपियों को अविलंब की गिरफ्तार करने की मांग किया है मृतक की माने बताया कि उनका पुत्र प्रिंस कुमार परदेश में मजदूरी करता था चट में गाउं आया तो प्रातकालीन अर्ग के दिन 20 नवंबर को गाउं के ही अभाई कुमार छोटू कुमार एवं बबली कुमार ने फोन करके बुलाया तथा गोली मार कर हत्या करने के बाद सब को घर के बाहर पहुँचा कर फडार हो गया इस मामले में नामजद प्रात्मी की दर्च कराई गई लेकिन पुलिस ने कोई कारवाही नहीं किया कुछ दिन के बाद एक ही आरोपी अभाई कुमार ने नियालाय में आत्मसमरपन कर दिया लेकिन दो आरोपी बबली कुमार और छोटु कुमार को पुलिस पकर नहीं रही है बार बार गुहार लगाई जाने के बाब जूद लाखो थाने की पुलिस मामले में निश्क्रिये बनी हुई है जबकि आरोपी दोरा उनके घर पर आकर दूसरे पुत्री की भी हत्या करने की धमकी दिया जा रहा है को हम ला हुआ जे यद मों लाखो को superior है को थाना की इंतीया क्या करें लें पारे टार से लांटारक्तिक वे पुछागल यह कने लाखो थाना कश्ताř टाना उनकाय नैंके पर बच्चा जहां तो एक दाने के लिए पड़ी के दौर नहीं चाहिए उबचा की काई तहीं माई बाब गरीब चाहिए उपाइस के बाए बेशने रहे बाहर से बोलाई के मार के द्याग ले दुएर पर ऑक राला के कोई वागा दुनिया में नहीं चाहिए बाहर में काम करें रहे हैं तो खुर रहा है रूप बच्चा की बच्चा रहे हैं चोड़के तो मर बच्चा नहीं रहे हैं क्या नाम है इनका प्रिंस कुमार बच्चा की नाम रहे हैं बाहर में काम करें रहे हैं लाहाई खाए बारे बज़ एक बज़े राइत कही भी एक कर कुछ रहते हैं लोग नहीं जानती हैं की मांग करें इंसाफ बच्चा की इंसाफ हमें मंगे जिए